ब्रेकिंग न्यूज दे रहा हूं आपको, SHUBMAN GILL और इंडिया दोनों ने पाकिस्तान की ले ली है, क्योंकि पाकिस्तान की नंबर वन पोजीशन ले ली है। मतलब जो आप सोच रहे हो वो भी ठीक है, लेकिन पोजीशन भी ले ली है नंबर वन की। ओडीआई में इस टाइम पे पाकिस्तान को पीछे धकेल कर बन गया हिंदुस्तान नंबर वन। अबे भाई क्या हो गया, Babar azam कहाँ है? मुझे Babar azam के फैंस तो दिखाओ थोड़े से, जो कि आके कह रहे थे कि भाई हमारा अपना टाइम आ गया, हम तो ये हो गए, अब तुम लोग ये नहीं करो, अब तुम लोग ये करो ये, क्योंकि भाई Babar azam भी हट गया है नंबर वन की पोजीशन से, पाकिस्तान भी हट गया है। और शर्म एज अ पाकिस्तानी मुझे यकीन करो शर्म आ रही है, लेकिन मुझे इतना पता है कि भाई डिजर्व नहीं करता था पाकिस्तान नंबर वन पे रहना, क्योंकि अगर आप नंबर वन टीम हो तो नंबर वन टीम की तरह परफॉर्म भी करके दिखाओ। आपसे नंबर वन टीम की तरह परफॉर्म होता नहीं है। आप श्रीलंका से हारते हो, आप इंडिया से हारते हो, आप सिर्फ Netherland, Afghanistan, Zimbabwe, Papua New Guinea, Bhutan, इन सबको हराकर आप नंबर वन बने हो यार। कोई शर्म करो, आप डिजर्व, आप अपने आप को नंबर वन बोल कैसे सकते हो यार? थोड़ी शर्म आनी चाहिए पाकिस्तान को। पहले आप चैनल सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब करना आपको जो है वो बहुत ज्यादा मोटिवेट करेगा अपने को। लेकिन यहाँ पर जो आज यहाँ पर पाकिस्तान की ठुकाई की है, मैं बोलूंगा ऑस्ट्रेलिया नहीं हारा है, ऑस्ट्रेलिया तो सिर्फ मैच हारा, लेकिन पाकिस्तान अपनी इज्जत, अपनी आन बान शान सब कुछ हार चुका है, क्योंकि आज पाकिस्तान को नंबर वन से उतारा है किसी और ने नहीं, इंडिया ने। मैं कहता हूं यार जिम्बाब्वे अगर पाकिस्तान को हटा देता तो भी हमको इतना दुख ना होता जितना आज इंडिया ने हटा दिया है। और इंडिया जो कि टी ट्वेंटी में नंबर वन, ओडीआई में नंबर वन, टेस्ट में नंबर वन, टी ट्वेंटी का नंबर वन बैटर, ओडीआई का नंबर वन बैटर, और उसके अलावा टेस्ट का नंबर वन बॉलर, ओडीआई का नंबर वन बॉलर। अबे भाई क्या क्या गिनाऊं ऐसे रिकॉर्ड जो कि इंडिया ने बना दिए हैं। इंडिया इस टाइम पे टोटली डोमिनेटिंग कर रहा है, टोटली जिसको बोलते हैं ना ठोक रहा है इंटरनेशनल क्रिकेट में, बिल्कुल ठोक रहा है पूरा। यहां पर फिर कुछ लोग कहते हैं कि वर्ल्ड कप इंडिया नहीं जीत सकता। आज तुम लोगों ने ट्रेलर देख लिया, ये कोई पापुआ न्यू गिनी की टीम नहीं आई हुई थी, ये ऑस्ट्रेलिया की टीम थी, ऑस्ट्रेलिया की ए ग्रेड की बिल्कुल फटाफट बेहतरीन टीम थी, जिसको आज इंडिया की बगैर रोहित और बगैर विराट की टीम ने शिकस्त दी है यार। तुम लोग क्या बोलते हो भाई पाकिस्तान के? यहाँ पर तो कप्तानी के लिए झगड़े होते हैं, बाबर रोता रहता है भाई मेरे से कप्तानी ना छीनो, खुदा का वास्ता मैनू एक और मौका दे दो, मैं थोड़ी भैन ना ब्याह कर लवांगा, थोड़ी भैन दी सीरीज जरा कुछ भी है। लेकिन यहाँ पर Babar azam रोते रहते हैं कप्तानी के लिए, जबकि रोहित शर्मा खुद ही बोलते हैं भाई ले लो कप्तानी, टेंशन आईसीसी टूर्नामेंट्स का अपन कैप्टन है। उसके बाद गिल तू अपने काम कर, तू अपने छोटी टीमों को कप्तानी संभाल ले, तू अपना केएल राहुल, तू जरा ऑस्ट्रेलिया वगैरह को संभाल लेना, मतलब ये चल रहा है। इसको बोलते हैं यूनिटी, इसको बोलते हैं दोस्ती, इसको बोलते हैं प्यार मोहब्बत इश्क। जो एक दूसरे के साथ भरोसा करते हैं ना, वो इस तरह से काम करते हैं। ये तुम्हारी तरह नहीं है कि भाई अगर इमाद वापस आया तो मैं नहीं खेलूंगा, अगर शोएब मलिक वापस आया तो मैं नहीं खेलूंगा, अगर ये हुआ तो वो हुआ तो। ये कसम से यारी दोस्ती का पाकिस्तान का रोला रफा बड़े लंबे अरसे से चलता हुआ रहा है और यही पाकिस्तान को मरवा रहा है। आज जिस तरह से इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया को ठोक के पाकिस्तान को नंबर वन से हराया है, हटाया है ना, शर्म आनी चाहिए पाकिस्तान के उन घंटे फैंस को जो कि ये बार बार ही पाकिस्तान की तारीफ करते थे और जैसे ही पाकिस्तान नंबर वन पे बना तो इंडिया की वो ट्रोल किया था, वो ट्रोल किया जिसकी कोई हद नहीं है यार। ये आपको ट्रोल, आपको सिर्फ अब जब नंबर वन पे बना ना, कॉन्ग्रेचुलेट करो, मैं तो कर रहा हूँ ना, अगर तुम लोगों में हिम्मत है तो कॉन्ग्रेचुलेट करो, जाकर ट्विटर पे ट्रेंड चलाओ, कॉन्ग्रेचुलेशन इंडिया। लेकिन नहीं भाई, पाकिस्तान में तो ये चीज होती है। पाकिस्तान में खुसरापन, खुदगर्ज, मतलबी, अपने लिए सब लोग देखते हैं, ये नहीं देखते कि कोई दूसरा अच्छा करे या कोई दूसरा अच्छा कर रहा है तो उसकी तारीफ करें। नहीं, ये पाकिस्तान में आज से नहीं बहुत पहले से चल रहा है कि भाई पाकिस्तान में खुद अपनी पैन को भी आते हैं ये लोग, बस अल्लाह माफ करे। लेकिन जो भी हो, मतलब बेड़ा गर्क है, कसम से पाकिस्तान का बेड़ा गर्क है इस टाइम पे। Pakistan cricket team is dead, totally dead. ये जो स्क्वाड लेके जा रहे हैं ना इंडिया के अंदर, मैं आपको गारंटी से बता रहा हूँ, ये चार मैचेस भी नहीं जीत सकेगा वहां पर। ये स्क्वाड चार मैचेस भी वहां नहीं जीत सकता। ये इतना घटिया स्क्वाड है, इतना मनहूस है। इसके अंदर आपने हसन अली को रखा है, उसामा मीर को रखा है, मोहम्मद नवाज को रखा है, फखर जमान को रखा है। ये ऐसे खिलाड़ी हैं जिनका इंटरनेशनल क्रिकेट खत्म हो चुका है। They are not involve in international cricket any more. क्योंकि भाई जहां पिछले ये इन्वॉल्वमेंट इनकी रही भी है तो वहां पर भी आप देखोगे किसी ने पचास किया है, किसी ने किसी ने तीस किया, किसी ने बीस किया, किसी ने तीस, एक पचास नहीं है यार फखर जमान का, तुमने उसको वनडे क्रिकेट के वर्ल्ड कप में इंक्लूड कर दिया। यार कोई शर्म है, कोई हया है? और तुम बोलते हो कि भाई ये टीम हमारी इंडिया को हराएगी। इंडिया का बाल भी उखाड़ नहीं सकती। ये वाले बाल की बात नहीं कर रहा हूं मैं, ये ये वाले बाल की बात कर रहा हूं। इंडिया का ये वाला बाल भी नहीं उखाड़ सकती है यहाँ ये वाली पाकिस्तान की टीम। ये चार मैच नहीं जीत सकते वर्ल्ड कप के अंदर और आप कहते हो कि ये वर्ल्ड कप जीतेंगे। लानत है यहाँ पर पाकिस्तान टीम के ऊपर यार। अगर आप नंबर वन पे बने थे तो सबसे बड़ी बात थी नंबर वन को कायम रखना। आप यहाँ पर श्रीलंका से गंदी तरीके से फोर्टी टू ओवर में अगलों ने जो है वो टारगेट आपका पूरा करके आपके मुंह पर मार दिया कि लो भाई हमने टारगेट पूरा कर दिया। अब मतलब कोई शर्म है? आपकी नंबर वन बॉलिंग मानते हो आप, पाकिस्तान को नंबर वन बॉलिंग मानते हो, ये आपकी नंबर वन बॉलिंग है। नंबर वन बॉलिंग अगर मिली भी है आपको तो आप उसको यूटिलाइज करना जानते नहीं हो। मतलब वो नसीम शाह लीगें खेल रहा है, Lankan Premier League, Canadian league, Hasan Ali को कहाँ भेजा हुआ है, शाहीन शाह अफरीदी क्या कर रहा है, ये आपकी लीग है। पैसा आप अपने खिलाड़ी को दे नहीं सकते, औकात आपकी है नहीं, और आप बोलते हो हमारी नंबर वन लीग है। शर्म आनी चाहिए। अभी आप लोग अपनी राय कमेंट सेक्शन में देना कि भाई आप लोग क्या कहना चाहते हो, क्या मैंने कुछ गलत कहा कहा तो भाई आप लोग को लगता है मुझे कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। चैनल सब्सक्राइब करो, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप हमें दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।